सरकार बेशक विकास के जितने मर्जी दावे करती हो लेकिन सरकार के विकास की तस्वीर देखनी है तो पिपली की गलियों से एक बार जरूर गुजरिएगा पिपली की गलियों की हालत इतनी खस्ता हो चली है कि यहां गंदा पानी भरा रहता है और बद्बू का आलम बना हुआ है इन गलियों में गंदा पानी भरने वो गंदगी भरने से बिमारी फैलने का डर बना हुआ है इतना ही नहीं स्कूली बच्चे भी इनी कलियों से होकर भविश्य सवारने स्कूल जाते हैं पिपली वासियों का अरोप है कि बार-बार कहने के बाद भी सरपंच वो प्रशासन सुनने को तयार नहीं है इस बारे में मीडिया ने जब सरपंच से बात करनी चाही तो सरपंच ने मिलने से ही मना कर दिया इसके बाद किपली के BDPO से फोन पर बात की तो उन्होंने बताया कि मैं तो लाडवा में हूँ सोमवार को ही मिल पाऊंगा इससे भेले मेरे पास समय नहीं है ग्रामिन सोम प्रकाष्ट का कहना है कि उन्होंने कई बार इस बारे सरपंच को अगहा किया है लेकिन बार-बार कहने के बावजूद भी उनकी सुनने वाला कोई नहीं है साप जवाब देवा, मैंने कुछ करता है सकना हूँ नहीं है सब्सक्राइब करने के सामने के सामने ना कोई देखने आता यहां ना कुई एंपी ना ही कोई मदद कर रहा है जनावा से कहने के लिए तो सरकार कह रही है कि मतलब की बड़ी सुविदा कर रही है यहां तो कुई सुविदा नहीं है तो हम जो है बहुत परेसान है अस्कूल के बच्चे पानी में जो है नहीं लगाते हैं यहां बिमारियां फैल रही है यहां लोग बहुत परेसान है लाटवा रोड पी फिली गणे इसकल होनी तो सरकार हमारी कुई सुनवाई नहीं कर रही है बोट लेने के लिए तो आ जाते हैं पर जब कोई काम पड़ता है अब हमें पता है भी हम कैसे यहां पर टाम काट रह पान सालों अभी तक तो कुछ किया नहीं है तो हर चीज से परसान है सरकार हमारी समस्य को हल करें सरकार तो करें यहां तो कोई नहीं किया है हमारे बच्चे स्कूल जाने से भी परसानी है बता स्कूल नहीं जाते है तो मेड में बोलती है अब गंद में कैसे निकल का जाएं बच्चे बेमार तो पड़ रहे हैं हमारा कोई साधान निकर रहे हैं, ना अग्य पानी के निकास निकाल रहे हैं, ना कोई गली बन रहे हैं, हमारे बच्चे स्कूल से सारे बैठ रहे हैं, हम बहुत परेसानी में हैं, यह आपन ना कोई कूडा उठाने आता हैं, बहुत गंद में फिर रहे हैं हम यहाँ पर. क्या नाम आपका? क्या नाम बता दे नाम बता माया बत्ती